नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Vasudha में फिर से एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में यानी वीडियो एक में, जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, देखा था कि उत्तराधिकार के संबंध में क्या नियम है नए सर्वे में और खाता किसके नाम से खुलेगा। दोस्तों, हम इस वीडियो में देखेंगे कि जाली और अवैध कागजात प्रस्तुत करने पे खाता किसके नाम से खुलेगा और क्या हमारे सवालों के समाधान हो सकते हैं। दोस्तों, हमारे मन में तरह तरह के सवाल उठ रहे हैं सर्वे में, मैं उन्हीं सवालों का एक जवाब दे रहा हूं। दोस्तों, मेरे वीडियो को प्लीज आप लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़ा रहे। दोस्तों, मेरा मोटिवेशन बढ़ने से मैं आपको और अच्छी से अच्छी जानकारियां दूंगा। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, और आगे बढ़ने से पहले अपना एक ये डिस्क्लेमर पढ़ लेते हैं। इन सुझावों को वैधानिक विभागीय निर्देश अथवा निर्णय द्वारा नहीं, निर्णय नहीं माना जाएगा, ना ही किसी न्यायालय में अथवा निर्णय में इस पुस्तिका में वर्णित तथ्यों को विभागीय निर्देश के रूप में प्रस्तुत किया जा सकेगा। ये मात्र सुझाव है और पीठासीन पदाधिकारी तथा भू सर्वेक्षण के कर्मियों द्वारा इस आधार पर वैधानिक तथ्यों से अवगत होकर निर्णय लेने में सहूलियत होगी। दोस्तों, यानी कि इस डॉक्यूमेंट को आप किसी कोर्ट में प्रस्तुत ना करें, ये कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट नहीं है। दोस्तों, ये मात्र आपके मन में उठ रहे सवालों के सुझाव हैं, उनके समाधान हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों पहला हमारा सवाल ये है कि किसी व्यक्ति द्वारा जाली कागजात के आधार पर दूसरे व्यक्ति के जमीन पर दावा करने की स्थिति में, अगर दोस्तों कोई जाली कागज प्रस्तुत करके किसी और के जमीन पे दावा करता है तो दोस्तों उसमें क्या होगा? किसी व्यक्ति द्वारा जाली कागजात के आधार पर दूसरे व्यक्ति के जमीन पर दावा करने की स्थिति में खाता मूल व्यक्ति के नाम से खुलेगा यदि उस कागजात को सिविल न्यायालय द्वारा जाली घोषित किया गया हो तो। तो दोस्तों, यानी कि कोर्ट ने अगर उसको जाली घोषित किया है तो खाता मूल व्यक्ति के नाम से खुलेगा। ठीक है दोस्तों, यानी कि जमीन जिसकी है उसके नाम से खुलेगा। दोस्तों, नेक्स्ट सवाल यह है कि खतियान में किसी अन्य व्यक्ति का नाम हो किंतु कब्जाधारी उसकी वंशावली से भिन्न हो और उसके द्वारा बतलाया जाए कि उक्त भूमि उसके पूर्वजों को नीलामी से प्राप्त हुई है, परंतु नीलामी के कागजात इसके पास उपलब्ध नहीं हो, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? यानी कि दोस्तों, खतियान में ए का नाम दर्ज है, ठीक है दोस्तों, और जमीन पे है जो है बी है, उसका कब्जा है, और दोस्तों ए और बी के बीच में वंशावली के आधार पे कोई संबंध नहीं है, और बी ऐसा कहता है कि हम मुझे ये जमीन नीलामी में प्राप्त हुई है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस परिस्थिति में क्या होगा? बिहार सरकार के नाम से खाता खुलेगा, कैफियत कॉलम में दखलकार का नाम रहेगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, किसी अंचल के कर्मचारी द्वारा अगर फर्जी तरीके से जमीन की बंदोबस्ती कर दी गई हो तो क्या करेंगे? ठीक है दोस्तों, तो अगर किसी ने फर्जी तरीके से जमीन की बंदोबस्ती कर दी तो हम क्या करेंगे? इस इस सवाल का हमारा पास क्या समाधान है? अंचल अधिकारी से प्राप्त प्रतिवेदन के आधार पर उक्त बंदोबस्ती पर्चा को फर्जी माना जाएगा, और यदि फर्जी बंदोबस्ती के आधार पर जमाबंदी दर्ज है तो उक्त जमाबंदी को रद्द करने के पश्चात बिहार सरकार के नाम से खाता खुलेगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों, हमारा जो आखिरी सवाल है वो है, अन्य जिलों में फर्जी केवाला के आधार पर खाता खोलने रैयत आएंगे तो क्या होगा? यदि केवाला निबंधन कार्यालय द्वारा सत्यापन पश्चात फर्जी ठहराया गया हो और सिविल न्यायालय द्वारा फर्जी ठहराया गया हो तो उस स्थिति में उस केवाला के आधार पर खाता नहीं खुलेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये एक फर्जी डॉक्यूमेंट होगा और इसके आधार पर खाता नहीं खुलेगा। दोस्तों, ये हमारी वीडियो टू थी और हमारे आने वाली सीरीज में ऐसी बहुत सारी वीडियोस आएंगी। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपके मन में उठ रहे जो भी सवाल है उसके समाधान हो सके। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।